हाय फ्रेंड्स, मैं Diksha Sharma अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। ये ब्लाउज का बैक पार्ट है, इसका हम शोल्डर लेंगे 5.5 इंच और हम चेस्ट का चौथा भाग लेंगे 8 इंच और इसमें मार्जिन लेंगे हम 2 इंच का। कमर का चौथा भाग लेंगे हम 8 इंच और इसमें 2 इंच का मार्जिन दे देंगे। और फिर हम कपड़े को और अस्तर के फैब्रिक को ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, बैक पार्ट को मेन फैब्रिक के साथ अच्छे से अटैच कर देना है फ्रेंड फिनिशिंग के साथ। और सब में सिलाई करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे फिनिशिंग के साथ फ्रेंड्स। और फ्रेंड जो हम नेक बनाएंगे वो हम बुकरम पर बनाएंगे। इसकी लेंथ रखेंगे हम 8.5 इंच, इसकी ऊपर से चौड़ाई रखेंगे 2.5 इंच और इसके नीचे की चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे हम 3 इंच और इसकी लाइन ड्रॉ कर देंगे। और फिर हम इस पर गले की शेप दे देंगे और फिर हम इसी के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे। फिर हम अस्तर के फैब्रिक पर रख के इसको बुकरम को अटैच कर लेंगे इस पर हम।
थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए हम इसको कटिंग कर लेंगे। फिर इसको हम सिलाई कर देंगे। बीच में हम इसको अब कट कर लेंगे और हम फैब्रिक को भी कट कर लेंगे। अब नेक को इस पे हम रख देंगे, फिर इसी में बीच में हम एक सिलाई मार लेंगे। दोनों को अब जॉइन करने के बाद इसको हम थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए इसको हम कट कर लेंगे। अब हम इस पर छोटे छोटे कट लगा देंगे जिससे कि हमारा ये बुकरम है आसानी से पलट जाए। नेक हमारा फिनिशिंग के साथ तैयार हो बन के, इसलिए हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। फ्रेंड इस चीज़ का ध्यान रखना है, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। फ्रेंड्स मैंने इस पर प्लेस कर लिए और फिर इसके नेक पे हमने किनार पर अच्छे से फिनिशिंग के साथ इस पर हमें सिलाई करनी है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमको इस नेक को तैयार करना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये हमारा फिनिशिंग के साथ तैयार हो गया है, लेकिन अब हम इसके लिए design के लिए ये हम लेंगे 3.5 इंच की पट्टी चौड़ाई में, और इसकी लेंथ मैंने अपने गले के अकॉर्डिंग रखी है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। फिर हम इसको बीच में से ज्वाइन कर लेंगे। फ्रेंड हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसमें हम सिलाई कर लेंगे और हमें इस तरह से इसको सिलाई करके हमें इस तरह से सीधा करना है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे पेचकस का यूज किया है, आप किसी भी चीज़ को यहाँ ले सकते हैं फ्रेंड्स। और फिर हम इसको सीधा करने के बाद में इसकी जो सिलाई हमारी आएगी वो उसको पीछे साइड कर देंगे हम। फिर हम अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम इसमें प्लेट से डाल देंगे, छोटी छोटी हमें प्लेट्स भरनी है इसमें फ्रेंड्स। और इसी तरह पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
फिर हमें इसको गले पर रखकर इसको हमें अच्छे से फिनिशिंग के साथ बीच में सिलाई देते हुए इसको हम जॉइन कर लेंगे। इसमें हम फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लेस का यूज किया है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई सी भी लेस यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से इसको फिनिशिंग के साथ अटैच करना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स हमें अब इसमें प्लेट डालनी है, तो हमने इसकी चौड़ाई रखी है वो रखी है हमने 3.5 इंच और इसकी लेंथ भी हमने 3.5 इंच रखी है। फ्रेंड इस ब्लाउज का लुक ऐसा आएगा, लेकिन इसमें अब हम डोरी लटकन बनाएंगे। डोरी लटकन के लिए हमारे लिए फैब्रिक चाहिए और हम इस पर अस्तर का और ब्लाउज का फैब्रिक ले लेंगे। इसकी लेंथ जो रखेंगे हम 3.5 इंच की, चौड़ाई भी 3.5 इंच रखनी है हमें और इसको हम सिलाई कर लेंगे।
सिलाई करने के बाद हमें इसको सीधा करना है फ्रेंड्स, अच्छे से इसको सीधा करना है फिनिशिंग के साथ। अब अच्छे से हमें फिनिशिंग के साथ फ्रेंड्स इसमें हम चारों तरफ सिलाई कर लेंगे। अब हम दूसरी तरफ से भी पलट के हम उसी तरह से हम सिलाई कर लेंगे। हमारा ये लटकन बनकर रेडी हो गया है फ्रेंड्स। हमें बैक पार्ट में हमें एक डोरी लगानी है इसमें, तो फ्रेंड्स हम 2.5 इंच का मार्क कर लेंगे दोनों side. Friends back neck design बनके रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।